बॉलिवूड एक्टर रनवीर सिंग न्यूट फोटो शूट मामले में चेमबूर पुलिस ने अभिनेता का बयान दर्च किया है रनवीर सिंग ने चेमबूर पुलिस थाने में इसना बयान दर्च कराया करीब दो घंटे तक पुलिस ने बयान दर्च किया इस मामले में पुलिस ने दो बार रनवीर सिंग को समन भेजा था लेकिन सोमबार सुभा रनवीर अपनी लीगल टीम के साथ चेमबूर पुलिस स्टेशन पहुँचे और दो घंटे तक उनका पुलिस द्वारा स्टेटमेंट दर्च किया गया इस दोरान पुलिस ने रनवीर को कई सवाल पूछे मसलन न्यूट फोटो शूट का कॉंट्रेक्ट किस कंपनी के साथ था फोटो शूट कब और कहां कराया गया इस तरह के शूट से लोगों की भावना आहत हो सकती है इसके जानकारी आपको थी क्या बता दें के पिछले महिने के अंत में एक मैगजीन के लिए एक्टर रनवीर सिंग ने फोटो शूट कराया था जो इंटरनेट पर वाइरल हो गया और उसके बाद हलचल मत गई ये फोटो शूट सतर के दशक के पॉप आइकन बर्ट रेनाट्स को श्रधांजली थी जो कॉस्मो पॉलिटन मैगजीन के लिए 1972 के शूट में भी न्यूट हो गए थे बॉलिवूड अभिनेता रनवीर सिंग अपने न्यूट फोटो शूट को लेकर काफी विवाद जहल रहे हैं उनके इस फोटो शूट का जहां फिल्मी सितारे खुल कर सपोर्ट कर रहे हैं वही कुछ ऐसे भी लोग हैं जिने रनवीर सिंग का न्यूट फोटो शूट करवाना पसंद नहीं आया फोटो शूट करवाने पर उनके खिलाफ एफायार तक दर्च हो चुकी है